नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपकी अपनी प्राची अधिकारी यह खबर है लोनी गाजियाबाद से यहां पर फुरकान कुरेशी लोनी इसकी FB ID है फेस्बुक की ID है जिसे इसकी थोड़ी बहुत information निकाली है फुरकान कुरेशी अपने आपको सपा का नेता बताता है और हुआ कि ऐक बच्ची नबालिक बच्ची जो वहां पर रहती थी उसके पिता नहीं थे और तो इसने उसको किराये में घर देने के बहाने किराये में कमरा दे दिया और उसके बाद वो लड़की को नौक Corni का जहांसा देते हुए तो मेरे काफी तम्स हैं नेताओं वगर ऐसे तो बच्ची इसकी बातों में आ गई उसने विश्वास कर लिया उसको लगाए बड़ा आदमी है रसुपदार है मेरी मदद कर देगा उसके बाद इसने उसको बुलाया उसका विश्वास जीता उसको बुलाया उसको पीने के लिए कुछ आदकार कर रहा और भी लोगों से भी करवाया उसके बाद उसका विडियो बना दिया पॉर्ण जैसे कि आपने इसको बनाने के बाद उस लड़की को बताने लगा कि ये देख तेरा विडियो है और जब लड़की ने कहा कि में थुम्हारी शिकायत करूंगी तो बोला ये यह DM के साथ मेरा फोटो है यह याले नेता के साथ अकलेश के साथ मेरा फोटो है यह वाले नेता के साथ मेरा फोटो है यह पारशत के साथ मेरा फोटो है यहां सारे मेरे लोग हैं तो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी वो बच्ची रोने लगी उसके बाद यह जब उसक खराब होने लगी उसके साथ यह सोशन बढ़ गया और ना उसको कहीं जाने दे रहा था बिल्कुल एक तरसे नजर बंद कर दे रहा था तो उस लड़की ने हिम्मत जुटा कर वहां से निकल कर कुछ लोगों को बताया जिन लोगों की संग्यान में माम लाया तो उन्हेंने HRD कारीकरताओं से बात करी यानि कि HRD कारीकरता मेरे हिसाब से Human Rights Department ही होगा जो मेरे Department है Human Rights Department उस Department के लोगों को जब यह पता चला तो उस विभाग ने जाके पुलिस पर जोर दिया कि F.I.R. लाउंच हो तो F.I.R. लाउंच करी गई F.I.R. बुक करी गई F.I.R. रजिस्टर्ड करी गई F.I.R. होने के 24 गंटे बाद भी इस आदमी की गरफतारी नहीं हो पाई है तो अब मेरा कहना यह है प्रशासन से फिर यह मत कहिएगा कि लोनी का माहल हिंदू खराब कर रहे हैं जब इस तरह के राक्षस वहां पर खु लहरा के हिंदूों के घरों को मार रहा था आप तो उस ताहीर हुसान को भी गरिफतार नहीं करते जो बड़ी बड़ी गुलैले लगा के पेट्रॉल बंप इस तरह से मार रहा था कि हिंदूों के सारे घर जल जाएं और वहां का जो मंदिर वो भी जल जाए और वो गोलिया चला रहा था और कहा रहा था इटे फेको पत्थर फेको है ना तो आप लोग कभी गिरिफतार मत करना जब पूरे देश का महल खराब हो जाए जब आपकी वर्दी पर ये थूकने लगे और ये तो हिम्मत बढ़ी गई है आप लोगों की वज़े से लोगों की हिम्मत इतनी ब बात है लेकिन असली में है तो आप भी इंसान ना और आप ये जो होता हुआ पबलिक के साथ हो रहा है किसी के साथ भी कि लड़की भी अचूती नहीं रहे इससे आप जो सोच रहे हैं कि मैं प्रसाशन में हूं मैं मंत्री हूँ या मैं वो हूँ शीला दिक्षिती बेटी भी एक बार चपलों से मार खा रही थी वो तक नहीं बोल पाई थी इसलिए मैं आपको यह कहके जा रही हूं कि उस आदमी की ग्रफतारी करिये और न्याय संगत कारवाई करिये ऐसे लोगों को सजाए मौत के सब्सक्राइब करें आखर इनको संड्रक्षन यह प्रिसाशन नहीं दे रहा है इस प्रकार का एक तरह से चुपी साथ लेना भी एक तरह से बढ़ावा होता है या तो आप चुपी के बाद एक्शन करिए लेकिन आप इसको ग्रफतार ना करके उसकी हिम्मत बढ़ा रहे है जो कह रहा था उस बच्ची से उसके दमान से तंतुला नहीं खो जाएगा उस लड़की का वो तो सोचेगी हां उसमें सही कहा था कि फोटो दिखाने के बाद यह डियम के साथ इसका फोटा है कम से को मुझे खाने के लिए दो रोटी तो मिल रहती अब तो मुझे वह भी न इसी कि गलत काम करके शॉटकट अपना के आगे जाना है और कुछ लड़कियां जो अच्छी होती है उनको बिगालने का काम भी आप करते हैं जब उसको न्याए नहीं मिलेगा या तो वह सुसाइट करेगी या बिलकुल बदल जाएगी वो कि न्याए वयाए छोड़ो आप अगर उसको न्याए नहीं देते हैं या तो आप उसे कातल और चोर बनाएंगे या फिर उसकी वो जिन्देगी चाहाथ दो बैटेगी दोई चीज होगी इसलिए उस बच्ची को न्याए दीजिए और मैं हिंदू समास से भी ये निवेदन करती हूं कि आप लोग भी लोगों के लिए खड़ा होना शुरू करिए खाली ये वीडियो देखने और बनाने और सुनने से कुछ नहीं होगा या कोई बढ़काओ बात करने से कुछ नहीं होगा जब तक आप ग्राउंड में एक दूसरे के साथ प्रॉस में जानकारी शेर नहीं करेंगे उन्हें सच होता है या कोई भी मेरी जान पशान का व्यक्ति होता है मैं उसे ये बाते इसलिए बताती हु कि वो अवैर हो जाए जब मुझे कोई कहता है मुझे इस आदमी ने गिफ्ट दिया है तो वो खुद कहते हैं लड़किया अरे मैं सब जानती हूँ आँटी ने मुझे तो अगर आप भी फिला सकें मैं कोई अक्षे कुमार तो हूं नहीं जितनी मेरी हैसियत है जितना मैं कर सकती हूं उतना मैं करती हूं आगे आपकी भी तो जिम्मधारी है यह बच्चियों के साथ जो बलतकार हो रहा है यह जो वीडियो आप कहते हैं कि शियर मत करो शियर इस नियत से करो कि वह लड़कियां सीखें उसमें कुछ ऐसा तो है कि उसको मजे लेकर चटकारे से देखा जाए उसमें एक लड़की की चीक है और दर्द है तो ऐसी चीजें बताओ इन बच्चियों को समझें ताकि आगे निर्भया ना हूं वह लड़कियां पहली सत्तर को ज होगी जो गाजयाबाद का लोनी पुलिस स्टेशन है उसको यह टैक करके लिखिए आप हम भी करेंगे आप भी करिए इसी संदेश के साथ मैं प्राचिया दिकारी कि आप मेरी कहीवी बात पर अमल करेंगे और समाज को अवैर करेंगे और खासकर लड़कियों को और माओं क कि हमारे सभी सनातनी को यह पता होना चाहिए कि उनका दोस्त बनके जो आता है वह भी इस प्रकार की हरकत रसकता है याद है रहता है जो मेरेट से गया था वहां नौकरी करने के लिए राजिस्तान बगर हमें उसमे क्या कर था एक बच्ची को बार बढ़ा के लाय था बुर करें और कभी कभी वीडियो लंबा होता है तो उसे भी देखा करें क्या पता कोई ऐसी चीज हो जो निकली हो वो काम आजाए आपके क्योंकि मेरी उम्र से जादा मेरा एक्सपीरियंस बहुत है बच्पन से बहुत सारा इर्द इर्द का मौहल देखा है और सारी चीजे समझी ह और महसूस कर रहा है ठीक है जरूर नहीं कि किसी लड़की किसा कुछ गलत हो तो ही वो अवेरनेस फिलाई यह चीजें औरों के एक्सपीरियंस से भी आती है तो आज मैं हमेशा बोलती हूँ मेरे दिमाग एक 70 प्लस आदमी की तरह है जब लाइफ की बात आती है जब फैश घर समालने की पैसे की और जिंदेगी के नजरिये को सीरियस बातों को देखने की बात आती है इश्यूस की तो एक 70 प्लस आदमी की मेरी सोच आदमी की समझें आपको समझना होता है चीजों को थोड़े बच्पन बच्पना बहुत जरूरी है हम सब में है मुझ में तो हमेशा केक का पीस नहीं है तो चाखू भी है जो केक पर पड़ता है इसी संदेश के सांद जजहन जजभारत वंदे मात्रम जचरीरा